जी हाँ, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब अच्छे होंगे। इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ crypto मार्केट के बारे में news शेयर करूंगा और मैं आपको उससे पहले ये बताना चाहता हूँ कि ये crypto मार्केट की जो news है इसका आपको पता होना क्यों ज़रूरी है। अ, सबसे पहले आप ये देखें कि पिछले दिनों अब बिटकॉइन जो है ये काफ़ी thirty six, thirty seven, thirty three, even thirty four तक भी आ चुका था थोड़े वक्त के लिए और बहुत सारे लोगों का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और हम मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि आप अपनी एक अच्छी स्ट्रेटजी बनाएं, डॉलर कॉस्ट एवरेज को अपनी स्ट्रेटजी का हिस्सा बनाएं और अच्छी एंट्री और एग्ज़िट स्ट्रेटजी को फॉलो करें। लेकिन लोग स्ट्रेटजी नहीं बनाते और फिर जब भी मार्केट में क्रैश आता है तो नुकसान कर बैठते हैं और बाद में वो देखते हैं कि मार्केट फिर ऊपर चली गई है, जैसे कि अब दोबारा इस वक्त गई भी आप ये देख सकते हैं। आपको एक चीज़ जो दिखाने का सबसे पहले जो मैं चीज़ दिखाना चाहता हूँ, देखें ये एक है X R P. X R P token के बारे में तकरीबन अगर आपको crypto का थोड़ा भी पता है तो आपने एक्स आर पी के बारे में ज़रूर सुना होगा। आपको ये भी पता होगा कि एक्स आर पी के का एक पिछले तकरीबन एक दो साल हो गए इस एक्स आर पी के बारे के, के साथ एक अमेरिका में कोर्ट केस चल रहा है इनके ख़िलाफ़ और वो क्या है, उसके वो क्यों चल रहा है कोर्ट केस, वो एक टेक्निकल इशू है, मैं उसकी तफसील में नहीं जाता। मैं आपको जो चीज़ बताना चाहता हूँ वो सिर्फ ये है कि पिछले दो दिनों के अंदर एक्स पार एक्स आर पी जो है थर्टी परसेंट से ऊपर ये, ये गया है, ठीक है। और ये आप देख सकते हैं इस वक्त थोड़ा सा थोड़ा सा नीचे आया है, लेकिन इस वक्त भी थर्टी सिक्स परसेंट के करीब ऊपर गया पिछले सिर्फ दो तीन दिनों में, आप यहाँ देख सकते हैं। आपको बताने का जो मकसद है और ये वीडियोज़ जो मैं कर रहा हूँ आपको news देने की, वो ये है कि देखें कुछ लोग या, या जो भी इन news को, ख़बरों को बहुत क्लोजली फॉलो करते हैं, ठीक है, वो फिर बहुत ज़बरदस्त प्रॉफिट बनाते हैं बहुत ही कम टाइम के अंदर। अब होता क्या है कि देखें जिन लोगों ने एक्स आर पी को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, वो फिर एक्स आर पी के हर news को देखते हैं, उसके ऊपर नज़र रखते हैं, अलर्ट्स लगा के रखते हैं कि जैसे कोई ख़बर आती है तो वो उसके हिसाब से एक्ट करते हैं। अब जिन लोगों के पास ये जैसी news आई होगी तो फ़ौरन आपने देखा उन्होंने फ़ौरन ख़रीद लिए होंगे एक्स आर पी और आप देखें विद इन मिनट्स, विद इन कुछ आवर्स, कुछ घंटों के अंदर उनका जो ज़बरदस्त प्रॉफिट बन गया होगा, थर्टी सिक्स परसेंट ऊपर चला गया, बल्कि ये उससे भी ऊपर गया था। तो ये जो news आपको ख़बरों का बताने का ये जो वीडियो मैं बनाता हूँ क्या क्या आपको news बताई जाए कि मार्केट में क्या चल रहा है, ये आपके लिए बहुत ज़रूरी है। वरना बल्कि होता क्या है कि ना अगर आप news भी फॉलो नहीं करते, अगर आपकी स्ट्रेटजी भी नहीं है, तो आप डेफिनेटली बहुत लॉस करेंगे और ये मार्केट फिर आपके लिए नहीं है, फिर आपको इस, इस, इस काम के अंदर नहीं आना चाहिए, आप अपना नुकसान कर लेंगे। लेकिन अगर आप इसके अंदर रहना चाहते हैं और ये अभी दुनिया में नई चीज़ आ रही है, तो मैं तो आपको कहूँगा कि आप इसको इग्नोर नहीं करें, इसको डेफिनेटली फॉलो करें और इन्वेस्ट भी करें। आपको आप इससे डेफिनेटली पैसे बना सकते हैं, लेकिन उसका एक तरीका है। उसका सही तरीका ये है कि आप news को फॉलो करें, जो लोग आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन देते हैं उन लोगों को फॉलो करें, ताकि आपको पता हो कि आपने किस वक्त क्या करना है।
तो ये तो मैंने आपको ये ये जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये जो मेरी वीडियो है ये भी news रिलेटेड वीडियो है और इसके अंदर मैं आपको कुछ और ज़बरदस्त खबरें बताऊंगा जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि मार्केट किस तरफ जा रही है। तो ये सबसे पहली जो एक बड़ी news थी वो XRP थी के बारे में आपको बताई थी कि कितना ये थर्टी परसेंट से ज़्यादा ऊपर गया है। इसके अलावा जनरली हमने बिटकॉइन भी काफ़ी अच्छी रिकवरी हुई है, इथीरियम की अच्छी रिकवरी हो रही है। लेकिन अगर मैं आपको दिखाऊँ एक बड़ी खबर जो है वो ये कि एक कनाडा की एक बहुत बड़ी कंपनी है KPMG, ठीक है, और उन्होंने क्या किया है, उन्होंने अपने जो अपना जो बैंक बैलेंस है, आप उसको आसान ज़बान में समझ लें बैंक बैलेंस, उसको वैसे बैलेंस शीट कहते हैं बिज़नेस की ज़बान में, लेकिन हम उसको कह लेते हैं कि बिट बैंक बैलेंस। तो उन्होंने अपने जो बैंक अकाउंट्स में बैंक बैलेंस के अंदर बिटकॉइन और इथीरियम जो है उसको ऐड कर दिया। ये एक बहुत बड़ी खबर है, बहुत ज़बरदस्त खबर है, क्योंकि इससे पता चलता है कि मार्केट में जो बड़े-बड़े जो प्लेयर्स हैं वो आना शुरू हो चुके हैं, पिछले कुछ अरसे से आ रहे हैं, लेकिन अभी उनकी जो रफ्तार है आने की वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है। इसका मतलब ये है कि ये ये इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, ये कोई इतनी आसानी से इस तरह के डिसीजन नहीं लेती, क्योंकि ये हाँ, मेरी आपकी तरह कुछ हंड्रेड डॉलर्स या थाउजेंड डॉलर्स के साथ काम नहीं करती, ये hundreds of millions of dollars के इनके इन्वेस्टमेंट्स होती हैं। तो ये एक बहुत बड़ी कंपनी है, इन्होंने अपनी बैलेंस शीट के अंदर, अपने बैंक बैलेंस के अंदर बिटकॉइन और इथीरियम दोनों को ऐड कर लिया। इसका मतलब है कि उन्होंने कुछ बिटकॉइन भी खरीदे हैं जब ये मार्केट में पिछले दिनों क्रैश आया हुआ था, और इथीरियम को भी उन्होंने ख़रीदा है। और इसका मतलब ये है कि जैसे जैसे मार्केट आगे बढ़ेगी और जब जब क्रैश आएगा ये उसको और डॉलर कॉस्ट एवरेज करते जाएंगे। डॉलर कॉस्ट एवरेज नहायत ज़रूरी है, इस चीज़ को अपने जहन में बिठा लें। तो ये एक बहुत ज़बरदस्त खबर है। इसके अलावा अगली जो चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, आपने अगर पिछली मेरी वीडियो देखी होंगी उसमें मैंने आपको बताया था कि russia ने ban करने की बात शुरू कर दी थी Cryptocurrency की, और कुछ ही दिनों के बाद उन्होंने अपने जो डिसीजन है उसको रिवर्स किया और अब वो उसको रिकग्नाइज़ कर लिया है, ठीक है, करने लगे कि जी नहीं, ये ये कोई इसमें गलत चीज़ नहीं है, इलीगल नहीं है, लीगल चीज़ है, उसको लीगल बनाने की तरफ बढ़ रहे हैं वो। ये बहुत ही ज़बरदस्त खबर है। इसका मतलब है दुनिया में जिन जिन लोगों ने, जिन जिन कंट्रीज़ ने ये समझा था कि वो उसको ban कर सकेंगे, मैंने आपको पहले बताया था कि ये टेक्नोलॉजी है, इसको आप कोई रोक नहीं सकता, क्योंकि इसका इतना फ़ायदा है, इतना ज़बरदस्त चीज़ें हैं। अगर मैं आपको एक एक बताने चलूँ तो कई घंटों की वीडियो हो जाए। तो ये एक टेक्नोलॉजी है, बिल्कुल बिल्कुल जैसे इंटरनेट को रोका नहीं जा सकता, मोबाइल फ़ोन्स को रोका नहीं जा सकता, इसी तरह ये ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी इसको रोका नहीं जा सकता। इसलिए बड़ी बड़ी कंट्रीज़ हैं वो उसको, उसके ऊपर लॉ तो बना रही हैं जो कि सही है, लॉ तो होना चाहिए, लेकिन उसको आप ban नहीं कर सकते, और उन्हें उन्हें जितनी जल्दी समझ आ जाएगी उतना अच्छा है। और ऐसा लग रहा है कि जिस जिसने सोचा था कि वो ban कर सकेंगे अब वो अपने डिसीजन को के ऊपर यू टर्न ले रहे हैं। एक दूसरा है जो आपने india के बारे में मैंने आपको बताया था कि india ने भी बहुत पिछले दिनों एक बहुत बड़ी उसमें वहाँ पे शोर मचा था कि india टैक्स crypto को ban करने जा रहा है। उन्होंने भी इसको रिवर्स कर दिया और उन्होंने कहा भाई हम भी इसको ban नहीं करेंगे, बल्कि आप जो उससे प्रॉफिट कमाएंगे उससे उस पर हम आपको टैक्स लगाएंगे प्रॉफिट के ऊपर, जो कि बिल्कुल सही है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसा होना भी चाहिए कि आप जो प्रॉफिट कमाते हैं उस पर आपको टैक्स देना चाहिए। तो ये भी एक ज़बरदस्त खबर है। इसी तरह pakistan के अंदर भी अभी crypto के ऊपर ना ban है ना उसके ऊपर कोई ऐसे रेगुलेशन है, लेकिन वहाँ पर भी यही होगा और दुनिया के मुल्कों में भी ऐसा ही होगा। ये चाइना में अभी टेम्परे अभी ban है, लेकिन आप देखेंगे कि वहाँ पर भी ban हट जाएगा। तो ये सब अच्छी खबरें हैं ब्लॉकचेन के लिए, Cryptocurrency के लिए। एक और चीज़ जो मैं आपको साथ बताना चाहता हूँ, शेयर करना चाहता हूँ कि पिछले दिनों अमेरिका में पुलिस ने कुछ लोगों को एक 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 आप कह लें कि हस्बैंड एंड वाइफ कह लें, उनको उन्होंने पकड़ा और उनके उन उनसे उन्होंने बिटकॉइन को जो है वो उनसे लिए, क्योंकि उन्होंने इन लोगों ने बिटकॉइन जो है हैक किया था 2016 के अंदर, ठीक है, यानी तकरीबन आप देखें चार साल से ज़्यादा हो गए, पाँच पाँच साल चल रहा है। पाँच साल पहले इन्होंने एक एक्सचेंज को हैक किया था और बिटफिनिक्स, ठीक है, इस एक्सचेंज को हैक किया था और वहाँ से तकरीबन बहुत सारे, कितने इन्होंने शायद यहाँ लिखा होगा, तकरीबन हज़ार एक लाख से ज़्यादा जो, हाँ ये देखिए एक लाख उन्नीस हज़ार सात सौ चौवन इतने बिटकॉइन जो है इन्होंने चुरा लिए थे, वहाँ से हैक कर लिए थे। उस वक्त बिटकॉइन की जो वैल्यू है तकरीबन कुछ सिक्सटी सेवेंटी मिलियन डॉलर्स थी, ठीक है। आज की वैल्यू के हिसाब से जो ये जो बिटकॉइन उन्होंने हैक की तो उसकी वैल्यू 3.6 बिलियन डॉलर्स है, आप देख सकते हैं, ठीक है, साढ़े तीन अरब डॉलर्स। तो ये जो हैक हुआ था उस अब पुलिस ने यूएस के अंदर, अमेरिका के अंदर उन्होंने उन लोगों को पकड़ लिया और उनसे वो पैसे ले, उनसे वो बिटकॉइन ले लिए। अब वो इसका क्या करेंगे ये तो मैं नहीं जानता, वो गवर्नमेंट के पास है अमेरिका की, वो चाहें तो लोगों को, जिन जिन लोगों का हैक हुआ था इस इस आ, इस इस एक्सचेंज के अंदर, कहाँ गया एक्सचेंज का नाम, बिटफिनिक्स, जो मैंने आपको बताया था, ये बिटफिनिक्स। अब वो ये गवर्नमेंट क्या फ़ैसला करती है ये तो अब हम मैं नहीं अभी जानता है कि वो उस एक्सचेंज को ये पैसे वापस, ये बिटकॉइन वापस कर देंगे या कुछ क्या करेंगे, ये तो अभी हमें आने वाले दिनों में पता चलेगा। लेकिन जो चीज़ आपको मैं बताना चाहता हूँ कि लोग ये समझते हैं कि बिटकॉइन जो है या ब्लॉकचेन के ऊपर वो कोई ट्रांजैक्शन करेंगे और वो बच जाएंगे और किसी को पता नहीं चलेगा। <laughs> ये मैं आपको बता दूं, ये आपकी भूल है, ऐसा कुछ नहीं है। जब गवर्नमेंट चाहेगी ना किसी को पकड़ना तो उनके पास हर चीज़ है उस आप आप तक पहुंचने के लिए, आपके पास कुछ भी नहीं है उसके मुकाबले में जो गवर्नमेंट के पास है। इसलिए ये समझना कि आप प्रॉफिट बना लेंगे और टैक्स नहीं देंगे, छुपा लेंगे अपना और प्रॉफिट छुपा लेंगे या मनी लॉन्ड्रिंग कर लेंगे या कुछ ऐसा काम कर लेंगे, तो ये आपकी भूल है। टेम्परेरीली आपको हो सकता है ऐसा लगे कि आप नहीं निकल गए हैं, आप बच गए हैं, लेकिन देखें इन्होंने 2016 में इन्होंने हैक किया था और 2022 में वो पकड़े गए।
तो टेम्परेरीली ऐसा लोगों को लगता है कि यार वो बच गए, लेकिन या, याद रखें हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही होती है। ब्लॉकचेन के अंदर हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही होती है, आप उसको ख़त्म नहीं कर सकते, आप उसको डिलीट नहीं कर सकते अपने कि आपने कंप्यूटर में गए या आपने उसको डिलीट कर दिया, ये आपके कंप्यूटर में तो हो ही नहीं रहा होता। हर हर ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड ब्लॉकचेन नेटवर्क के ऊपर होता है, वो कहाँ गया, किस किस वॉलेट से आया, किस वॉलेट में गया। हाँ, अभी ये क्योंकि नई नई चीज़ है तो कुछ हैकर्स हैं वो काफ़ी वो समझ रहे हैं कि वो ये कर लेंगे वो कर लेंगे, लेकिन आप देखेंगे जैसे जैसे रेगुलेशन बने ज़्यादा होती जाएगी ये ये हैकिंग का सिलसिला कम हो जाएगा और लोग पकड़े भी जाएंगे बहुत ज़्यादा। इसलिए लोग जो ये समझते हैं ना कि ये जी बिल्कुल ये तो गवर्नमेंट का इस पर कोई कंट्रोल ही नहीं है, ऐसा नहीं है। और आप इस तरह की कोशिश करें भी नहीं कि आप गवर्नमेंट को बेवकूफ़ बना लेंगे या कुछ उसको अप, अपना कुछ कुछ फ़ायदा ऐसा उठा लेंगे। आज नहीं तो कल पकड़े जाएंगे, ठीक है। तो इसलिए इस तरह का काम नहीं करें। सब जो लीगल काम है, जो आपकी कंट्री का जो लॉ है उसको फॉलो करें, उसको समझें, उसको जानें और उसके हिसाब से करें। अगर आपने प्रॉफिट बनाया उस पर टैक्स बनता है तो आप खुद ही टैक्स दे दें, वरना बाद में टैक्स भी देना पड़ेगा, फ़ाइन भी देना पड़ेगा और हो सकता है आपको जेल भी जाना पड़े। तो डिपेंड करता है कि आपकी आपका जो क्राइम है उसकी वो कितना बड़ा है। तो ये आप सब इसके बताने का मकसद ये था कि ये news है, इसको फॉलो किया करें। अगर आप फ़ौरन गेन चाहते हैं तो news आपके लिए बहुत अच्छी है। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए भी crypto के अंदर हैं तो उसके लिए भी आपके लिए आपको news का पता होना ज़रूरी है। ये नहीं मैं कह रहा कि आप ट्वेंटी फोर सेवन चौबीस चौबीस घंटे आप ख़बरें ही देखते रहें, लेकिन रोज़ाना आप पाँच दस मिनट निकाल कर आप खबरों आपको देख लिया करें ताकि आपको पता चले कि मार्केट किस तरफ जा रही है। तो इसके अलावा बस मैं आपको बस ये बताना चाहता था कि अगर आपने Pancakeswap को, मैं आपको बार बार बताता हूँ कि अगर आप पैसिव इनकम कमाना चाहते हैं तो Pancakeswap एक बहुत ज़बरदस्त है, स्टेक कर सकते हैं वहाँ पर केक। और ठीक है, इस वक्त बहुत ज़बरदस्त नीचे प्राइस आई हुई है, डॉलर कॉस्ट एवरेज करने का ज़बरदस्त है मौका। अगर आपने डॉलर कॉस्ट एवरेज नहीं भी किया तो आप एंट्री भी ले सकते हैं, यहाँ पर बहुत अच्छी एंट्री पॉइंट है ये। मैंने भी डॉलर कॉस्ट एवरेज किया है और मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए वो आपको स्टेकिंग से आपको प्रॉफिट देता रहता है। तो इसी तरह और भी स्टेकिंग की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, लेकिन मैं इस वक्त सिर्फ पैनकेक को फॉलो कर रहा हूँ। और जैसे जैसे और कोई मार्केट में अच्छी कंपनी आएगी जो स्टैब्लिश हो चुकी है, क्योंकि प्रॉब्लम ये होता है कि ऐसी कंपनी को ढूंढना जो स्टैब्लिश हो चुकी हो, जिसके ऊपर लोगों का ट्रस्ट आ चुका हो, उसको टाइम लगता है उसको, क्योंकि मार्केट ऊपर नीचे होती है तो आपको फिर इंसान एक चीज़ को जिसको समझ रहा होता है कि वो स्टैब्लिश हो चुकी है, जब वो मार्केट में क्रैश आता है तो पता चलता है कि वो उनके अंदर तो इतना इतनी स्ट्रेंथ ही नहीं थी कि वो मार्केट को को हैंडल कर सकें, को, को बर्दाश्त कर सकें। लेकिन ये बड़ी कंपनी है Pancakeswap, ये मार्केट को के अंदर क्रैश जैसा भी आए ये उसको वापस रिकवर करने की पावर रखते हैं, बिल्कुल इस तरह जिस तरह से दूसरे कॉइन्स भी हैं। कार्डानो के बारे में भी आपको बता दूं कि इसकी बहुत अच्छी प्रिडिक्शन है, लेकिन कोई चीज़ गारंटी नहीं होती। आप अपनी डॉलर कॉस्ट एवरेज के साथ साथ एंट्री एग्जिट को जहन में रखें और सिर्फ उतना इन्वेस्ट करें जितना कि आप लूज़ करने के लिए तैयार हैं। ओके, इसके उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। आ, और अगर कोई आपका क्वेश्चन है, कोई कमेंट है, तो आप मुझे कमेंट के सेक्शन में पूछ सकते हैं। इसके साथ ही वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। दुआ में याद रखिएगा। शुक्रिया।